Good morning students BA second year philosophy की क्लास में हम फ़र्स्ट पेपर पढ़ रहे हैं पश्चिमी दर्शन का इतिहास। इस पेपर में हम बुद्धिवादी दार्शनिकों को पढ़ रहे हैं। इसमें हमने स्पिनोजा को शुरू कर रखा है, बेनेडिक्ट स्पिनोजा को शुरू कर रखा है। मैंने आप लोगों को बताया था कि पिछली क्लास में कि बुद्धिवाद क्या होता है और स्पिनोजा जब द्रव्य की परिभाषा देता है तो उसे क्या कहता है। एक बार इसको रिकॉल कर लेते हैं। आ, मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि स्पिनोजा ये कहता है कि द्रव्य एक एक अपरिमित सत्ता है, एक स्वयंभू सत्ता है, एक स्वतंत्र सत्ता है, नित्य सत्ता है और जो अपने होने के लिए किसी और पर निर्भर नहीं है। स्वयंभू है मतलब खुद से ही उत्पन्न होती है, अपरिमित है मतलब उसकी कोई सीमा नहीं है और उसे जब स्वतंत्र कहते हैं तो जैसे कि वो अपने होने के लिए किसी दूसरे पर निर्भर नहीं है। तो जब पिछली बार हमने द्रव्य की परिभाषा की और स्पिनोजा के द्रव्य के सिद्धांत को पढ़ा तो आज हम उसके गुण के सिद्धांत को पढ़ेंगे। स्पिनोजा ये कहता है कि गुण हम उसे कहेंगे जिसे बुद्धि द्रव्य का सार तत्व समझती है। अब हमारे सामने ये दो तीन चीज़ें आई हैं कि बुद्धि क्या होती है, सार तत्व क्या होता है। द्रव्य मैं आपको बता ही चुकी कि द्रव्य वो सत्ता है जो स्वतंत्र है, आत्मनिर्भर है। तो गुण वो हैं जिन्हें बुद्धि द्रव्य का सार तत्व समझती है। सार तत्व का मतलब होता है उसका एसेंस, उसका सार। सार आप लोग समझते हैं किसी भी चीज़ का जो सारांश निकलता है उसको उसका सार कहते हैं। और बुद्धि द्रव्य को गुणों का सार तत्व समझती है। अब स्पिनोजा ये हमने देखा था लास्ट क्लास में, स्पिनोजा ये कहता है कि द्रव्य और ईश्वर को उसने एक माना, क्योंकि जैसे द्रव्य स्वयंभू है, स्वतंत्र है, वैसे ही ईश्वर स्वयंभू है, स्वतंत्र है। तो एक तरीके से उसका जो द्रव्य है वो ईश्वर है और उसका जो ईश्वर है वो द्रव्य है। तो वो ये कहता है कि द्रव्य में असीमित गुण पाए जाते हैं। यही कहते हैं कि ईश्वर के संदर्भ में बात करेंगे तो कहेंगे कि ईश्वर निर्गुण है। तो जब हम ये कहते हैं कि ईश्वर निर्गुण है या द्रव्य में असीमित गुण है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि जैसे कि कई लोग कहते हैं कि निर्गुण होने का मतलब ये नहीं होता कि उसमें गुण नहीं है, बल्कि निर्गुण होने का मतलब है कि उसमें असंख्य गुण असीमित मात्रा में है, कि असंख्य गुण जिनकी हम गणना नहीं कर सकते और असीमित मात्रा में जिसे हम नाप नहीं सकते। इसे इस तरह समझिए। तो ये गुणों की व्याख्या को, द्रव्य के जो गुण हैं इनकी व्याख्या को दो तरीके से किया गया है। एक वस्तुवादी मत है, एक प्रत्ययवादी मत है। तो प्रत्ययवादी मत तो ये कहता है कि जो गुण है वो स्वतंत्र रूप से नहीं पाए जाते।
गुणों की सत्ता स्वतंत्र नहीं है और भला ईश्वर जब निर्गुण है तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि उसमें कुछ खास गुण होंगे? गुणों को स्वीकार करने का मतलब ही सीमितता को स्वीकार करना है, ये प्रत्यवादी कहते हैं और वो कहते हैं कि ईश्वर सीमित नहीं हो सकता, द्रव्य भी सीमित नहीं हो सकता, इसलिए हम गुणों की सत्ता को वास्तविक रूप से स्वीकार नहीं करेंगे कि गुण होंगे तो सही, लेकिन वो वास्तविक नहीं है। वो ये कहते हैं कि बुद्धि के ऊपर गुण निर्भर करते हैं क्योंकि बुद्धि समझती है। इन तीन शब्दों के माध्यम से वो ये कहता है कि बुद्धि समझती है मतलब गुणों को बुद्धि समझती है तो बुद्धि महत्वपूर्ण है। गुण अपने होने के लिए बुद्धि पर निर्भर है। ये गुणों की जो है, ये प्रत्यवादी व्याख्या है। गुणों की वास्तववादी व्याख्या भी उपलब्ध है, जो ये कहती है कि गुण की सत्ता स्वतंत्र रूप से पाई जाती है। गुण अपने होने के लिए बुद्धि पर निर्भर नहीं करते। जब यही बात कि अगर हम ये कहें ईश्वर निर्गुण है या द्रव्य असंग, असीमित रूप से हैं, असंख्य रूप से हैं तो इसके कहने का मतलब ये है कि वो असंख्य भी कितने हैं हम इन्हें जान सकते हैं। अब कुछ लोग यहाँ पर ये कहते हैं कि मानव सीमित है तो उन असंख्य गुणों में से मानव केवल दो को जान सकता है। ये स्पिनोजा का मत है। स्पिनोजा प्रत्यवादी विचारक ही है, बुद्धिवादी विचारक है। वो ये कहता है कि द्रव्य में असीमित गुण होते हैं और सीमित इसलिए नहीं बोलेंगे कि जब भी हम कुछ सीमित बताने की कोशिश करेंगे, मान लीजिए हम कह देते हैं कि ये वस्तु लाल है, तो जैसे ही हमने किसी वस्तु पे लाल रंग का आरोपण किया या हमने उसे लाल रंग से संकेतित किया तो इसके साथ ही हमने ये भी कह दिया कि उसमें बाकी रंग नहीं है, उसमें हरा नहीं है, उसमें काला नहीं है, नीला नहीं है, और हमने कह दिया कि वो लाल है। तो एक तरीके से हमने उसको एक रंग के साथ जोड़ दिया, हमने उसको सीमित कर दिया। इस इसीलिए स्पिनोजा का ज़ोर है कि द्रव्य में मैं असंख्य गुणों को मानूँगा और असीमित मात्रा के रूप में मानूँगा ताकि मेरा द्रव्य सीमित ना हो या मेरे द्रव्य की परिभाषा सीमित ना हो। जबकि देकार्त इससे पहले द्रव्य की परिभाषा इस तरह दे चुका कि द्रव्य के जितना ही महत्वपूर्ण कुछ और भी तत्व उपलब्ध हो गया, वहाँ पर दो तत्व महत्वपूर्ण हो गए, जड़ और चेतन, और उनके बीच में देकार्त आखिर तक संबंध, संतोषजनक संबंध स्थापित नहीं कर पाया। उसी में सुधार करते हुए स्पिनोजा ने केवल एक द्रव्य को स्वीकार किया और कहा कि द्रव्य एक ही है और वही सत्य है, उसके अलावा दूसरी चीज़ सत्य नहीं है, उसके अलावा दूसरी चीज़ का अस्तित्व स्वतंत्र नहीं है। अगर वो वस्तु है भी तो वो अपने होने के लिए द्रव्य पर निर्भर करती है। अब हम लौटकर वापस आ जाते हैं स्पिनोजा की बात पे, जहाँ स्पिनोजा ये कहता है कि ईश्वर के या द्रव्य के असंख्य गुणों में से मानव केवल दो ही गुणों को जान पाता है। एक गुण होता है उसका चेतना और दूसरा गुण होता है विस्तार। मानव की बुद्धि केवल इन्हीं दोनों गुणों को पकड़ पाती है, बाकी गुण तो इसके अलावा भी बहुत सारे होते हैं। अब ये जो चेतना है, ये एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि मन की प्रतिनिधि हो गई और जो विस्तार है वो देह का प्रतिनिधि हो गया। तो एक बार फिर देकार्त स्पिनोजा के सामने एक समस्या आती है कि आखिर चेतना में और विस्तार में मतलब मन में और देह में क्या संबंध है। वही प्रश्न देकार्त के सामने भी था, जब देकार्त ने उसका जवाब दिया था कि उनके बीच में क्रिया प्रतिक्रिया का संबंध है, कार्य कारण का संबंध है कि जो चेतना है वो कोई ग्लैंड होती है उसके अंदर रहती है, वो प्रतिक्रिया करती है तो शरीर रिएक्ट करता है, और जब शरीर कुछ करता है तो उस ग्लैंड में जो आत्मा होती है वो रिएक्ट करती है पीनियल ग्लैंड में। लेकिन यहाँ पर स्पिनोजा इस बात को स्वीकार नहीं करता। स्पिनोजा ये कहता है कि ये दोनों एक दूसरे से अलग तो हैं लेकिन एक दूसरे के विरोधी नहीं हैं। ये आ, वो एक उपमा से समझाने की कोशिश करता है कि जैसे सूर्य से किरणें निकलती हैं वैसे ईश्वर से ये दो गुणों की किरणें निकलती हैं, एक हो जाता है चेतन और एक हो जाता है जड़। तो ये एक दूसरे से अलग तो होते हैं लेकिन एक दूसरे को काटते नहीं है, एक दूसरे के विरोधी नहीं है, ये समांतर रूप से जगत में अभिव्यक्त होते हैं। मन भी अपना कार्य करता है और विस्तार भी अपना कार्य करता है। कहने का मतलब है चेतना भी अपना कार्य करती है और जड़ भी अपना कार्य बराबर करता है, एक दूसरे के विरोधी ये नहीं होते। हमारे शरीर में और जगत की अनेकानेक वस्तुओं में ये दोनों हमको समान रूप से कार्य करते हुए दिखाई पड़ते हैं। ये देकार्त कहना चाह रहा है। तो देकार्त का ये मत, मन और देह का मत, एक समांतरवाद का मत कहलाता है, जो ये कहता है कि चेतना और जड़ समांतर रूप से जगत में, मानव शरीर में पाई जाती है। ये एक दूसरे से भिन्न है लेकिन एक दूसरे के विरोधी नहीं है। बुद्धिवादी दार्शनिक जितने हैं, जैसे हमने देकार्त को पढ़ा, स्पिनोजा को पढ़ रहे हैं, उसके बाद हम लाइबनिट्ज को पढ़ेंगे, इनमें सबसे संतोषजनक मन देह संबंध की व्याख्या अगर किसी ने की है तो हम ये कह सकते हैं कि वो स्पिनोजा ने की है। स्पिनोजा ये बताने में उन दोनों के मुकाबले अधिक सफल हुए हैं कि मन और शरीर के बीच में जो समांतरवाद का संबंध है वो ज्यादा तार्किक है बजाय क्रिया प्रतिक्रिया सिद्धांत के या कारण कार्य सिद्धांत के, जिन्हें लाइबनिज और देकार्त ने देने की कोशिश करी है। तो हम इसके साथ कि हमने आज स्पिनोजा का गुण का सिद्धांत पढ़ा और उसका क्रिया प्रतिक्रियावाद, उसका समांतरवाद का सिद्धांत पढ़ा, लाइबनिज के जो क्रिया प्रतिक्रियावाद से अलग है। कल हम उसका विकार का सिद्धांत पढ़ेंगे और उसका सर्वेश्वरवाद का सिद्धांत पढ़ेंगे। Thanks.